इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tyza M Gel दो दवाओं से मिलकर बना है जो त्वचा के फंगल इन्फेक्शन का असरदार इलाज करता है। यह उस कवक को मारता है जो संक्रमण का कारण बनता है और सूजन के लक्षणों जैसे लालिमा, सूजन और खुजली को कम करता है। इसका अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए Tyza M Gel का नियमित रूप से उपयोग करना चाहिए। अपनी आवश्यकता से अधिक उपयोग न करें, यह आपकी स्थिति को तेज़ी से साफ नहीं करेगा और केवल दुष्प्रभाव बढ़ा सकता है। त्वचा के संक्रमण आमतौर पर दो से छह सप्ताह के बाद ठीक हो जाते हैं। आपके डॉक्टर ने जितना कहा है उससे अधिक समय तक दवा का उपयोग न करें और यदि दो से छह सप्ताह के उपचार के बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो उसे बताएं। प्रभावित क्षेत्र को साफ और सूखा रखकर और संक्रमण का इलाज करने से पहले और बाद में हाथ धोकर दवा के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में जलन, जलन, खुजली और लालिमा जैसी एप्लीकेशन साइट प्रतिक्रियाएं शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या ये आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक चलते हैं। आंख, नाक या मुंह के सीधे संपर्क से बचें। यदि आकस्मिक जोखिम होता है तो तुरंत ढेर सारे पानी से कुल्ला करें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी, लेकिन इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में संक्रमण के लिए किसी अन्य दवा का उपयोग किया है। गर्भवती महिलाओं के लिए दवा की सिफारिश नहीं की जाती है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।